आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, तो यहाँ पे देखिए आपका प्रश्न क्या कह रहा है। प्रश्न में आपका कि लिखना किस प्रकार का अधिगम है। आपसे पूछा जा रहा है कि जो लिखना होता है वह किस प्रकार का आपका अधिगम होता है। ठीक है, आपको यहाँ पे समझाना है। तो देखिए सबसे पहले आपका यहाँ पे देखिए दिया क्या है, प्रेरक अधिगम, दूसरा है आपका संवेदी अधिगम, तीसरा है आपका प्रेरक एवं संवेदी अधिगम और चौथा है मौखिक अधिगम। जैसे कि मैं आपको यहाँ पे बता दूं कि यह जो दिया गया है ये देखिए आपको कुछ यहाँ पे चरण दिए गए हैं, किसके द्वारा, जीन पियाजे के द्वारा। जीन पियाजे के द्वारा जो अधिगम है, अधिगम के चार चरण दिए गए हैं, अधिगम के चार चरण दिए गए हैं, तो उसी के अनुसार हम यहाँ पे बताएंगे। ठीक है, तो देखिए जो पहला आपका चरण दिया गया है उसका नाम क्या है, उसका नाम है संवेदी प्रेरक अवस्था। ठीक है, संवेदी प्रेरक अवस्था, जिसका जो उम्र होता है बच्चे का वो आपका होता है जीरो से लेके दो वर्ष। ठीक है, उसके बाद जो आपका दूसरा आता है वो है आपका पूर्व संक्रियात्मक अवस्था। पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, इसका जो आपका उम्र बताया गया है वो है आपका दो से लेके सात वर्ष तक। ठीक है, ये आपका दूसरा हो गया। और देखिए तीसरा आपका दिया गया है मूर्त संक्रियात्मक अवस्था। तो देखिए मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, इसका वर्ष दिया गया है सात से लेके ग्यारह वर्ष तक के बच्चे के लिए। और जो आखिरी है आपका चौथा चरण वो है आपका अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था, जिसका वर्ष है आपका ग्यारह से लेके पंद्रह वर्ष। ठीक है, ये यहाँ पे जीन पियाजे के द्वारा चार चरण बताए गए हैं, जिसमें इन्होंने बताया है कि जो अधिगम जो होता है, देखिए पहले चरण में कैसा होता है, संवेदी प्रेरक अवस्था का मतलब क्या हुआ कि बच्चा अपने संवेदों के द्वारा सीखता है। दूसरा है आपका बच्चा यहाँ पे कैसे सीखता है, वह अपने भाषा के माध्यम से सीखता है। ठीक है, और मूर्त का मतलब क्या हुआ कि बच्चा जो चीजें अपने सामने मूर्त देख रहा है उससे सीखता है। और अमूर्त का मतलब क्या हो गया कि बच्चा कल्पना शक्ति के द्वारा यहाँ पे सीखता है। ठीक है, तो अब जो आपका प्रश्न था उसमें आपसे पूछा गया था कि लिखना किस प्रकार का अधिगम है। तो सबसे पहले देखिए जो चौथा ऑप्शन आपको दिया मौखिक अधिगम। तो मौखिक अधिगम तो बिल्कुल ही नहीं हो सकता, क्योंकि आपसे यहाँ पे बात की जा रही है लिखने की, ना कि बोलने की। ठीक है, बोलने का आपका मौखिक में आ जाएगा। अब देखिए जो पहला ऑप्शन है वो है आपका प्रेरक अधिगम। और जैसा कि हम अभी जस्ट देख रहे हैं कि जो बच्चा है जब वह अपने संवेदों का जब प्रयोग कर रहा है, ठीक है, तो वह क्या कर रहा है, वो अपना यहाँ पे प्रेरक संवेदी अधिगम के अंदर यह आएगा, ना कि प्रेरक अधिगम के अंदर, क्योंकि ऐसा कोई यहाँ पे नहीं दिया गया है, ना ही खाली संवेदी दिया गया है, ठीक है। संवेदी और प्रेरक को अलग-अलग ना रखकर इनको साथ रख के जीन पियाजे ने क्या नाम दिया है, संवेदी प्रेरक अवस्था, जिसमें क्या करते हैं, जिसमें बालक लिखना पढ़ना, इसमें सब कुछ वो, वो जो बच्चा है वह अपने जो, जो उसके जो संवेदी जो उसके जो ऑर्गन्स है उसका वह इस्तेमाल करेगा, ठीक है। तो इसमें यह बात समझाना चाह रहा है, ठीक है। तो हम साफ-साफ कह सकते हैं इसमें कि जो शिशु होता है, और अच्छे समझने के लिए हम यहाँ हमें बोल सकते हैं कि जो शिशु होता है वह क्या करता है, वह संवेदी, ठीक है, शिशु जो होता है, शिशु संवेदी अनुभवों को, शिशु संवेदी अनुभवों को, अनुभवों का शारीरिक, शिशु क्या करते हैं, संवेदी अनुभवों का शारीरिक क्रियाओं के साथ समन्वय करते हुए, शारीरिक, शारीरिक क्रियाओं के साथ समन्वय करते हुए, समन्वय करते हुए संसार का अन्वेषण करता है, ठीक है। तो शारीरिक क्रिया में ही आपका उसमें लिखने का बात आ गया है, इसीलिए इसका जो आपका जो सही उत्तर हो जाएगा वो आपका तीसरा ऑप्शन होगा, क्योंकि वही आपका सही यहाँ बनेगा, ठीक है। पहले दूसरे में आपको अलग-अलग बताया गया, जो कि कोई अवस्था ही नहीं है, कोई अधिगम क्या, जबकि जो जीन पियाजे ने दिया है उसका पूरा नाम क्या है, संवेदी प्रेरक अधिगम, ठीक है, संवेदी प्रेरक का अवस्था। तो इसी के अंदर बालक के साथ ऐसा विकास होगा, ठीक है, लिखित का, जिसमें वह अपनी शारीरिक चीज़ों को इस्तेमाल करेगा। Okay, so thank you guys, thanks for watching.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।